गुड मॉर्निंग दोस्तों मैं आपका अरिजनिंग टीचर आपके लिए लेकर आया हूँ नंबर एनलोगी के 15 इंपोर्टेंट कोशन्स तो आज की कोशन्स काफी अच्छे कोशन्स हैं आप हमारे वीडियो के अंतर तक बने रहिएगा और आप साथ साथ में वीडियो को पा के और निचे कमेंड कर दिएगा चलते हैं कॉश्तन को मेरा पहला दे रखा है 136 से कोई नंबर हमारा 469 हो रहा है 136 से 469 हो रहा है तो 247 से हमारा नंबर क्या होने वाला है तो question हमारा क्या है ये number analogy का है ये question हमारा है बढ़ रही है तो कैसे सको solve करेंगे 499 से 136 हो रही है कितनी number हमारा बढ़ रहा होगा देखते हैं 9 मेंद से 6 गया 3, 6 में से 3 गया 3, 4 में से गया 3 मतलब ये number जो बढ़ होगा वो कितने से बढ़ होगा 333 से बढ़ा होगा 333 से मेरा ये नंबर बढ़ा होगा तब हमारा 469 मिला होगा यही काम इसमें करना चाहिए जो left hand side process होगा वही हम right hand side में apply करेंगे तो 333 इसमें add करेंगे 7 3 10 4 3 7 8 और 2 3 5 580 आंसर आना चाहिए बट मेरे पहले option में भी 580 नहीं है 3rd में भी 4th में भी नहीं है तो 333 इसमें add करना चाहिए बट 333 इसमें add नहीं हो रहा इसका मतलब कुछ come add हो रहा है तो 333 का कुछ divide करके देखते है 1 3rd ले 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 लेते हैं कितना 1 3rd divide करते हैं 3 x 3 3 x 3 111 add करके देखते हैं 247 में 247 में 111 add करते हैं तो जब हमने इसमें प्लस 118 किया तो मेरा आंसर निकल के आया 200, 308, option second वाला हमारा ठीक हो गया तो कुछ हमारे variation आप questions होते हैं जिसमें क्या होता है left hand side जो process हो रहा है वो ना होके कुछ उसमें कुछ divide होके भी कर सकते हैं second वाला 358 ठीक हुआ चलते हैं इस question पर अगला हमारा question देखा दिया है 49 से कोई number क्या हो रहा है 81 हो रहा है तो 64 से हमारा अगला number क्या आएगा 49 किसका square होगा 7 का square 49 होता है इसी तरीके से 81 किसका होगा 9 का square क्या होता है 81 होता है 7 से 2 नमबर एक्षटा करके ये square कर रहे हैं इसी तरीके से ये 64 किसका square होगा 8 का square 64 होगा 2 नमबर बढ़ा के करेंगे तो plus 2 जोड़ देंगे 10 का square करेंगे तो आएगा मेरे पास 100 तो option हमारा second वाला ठीक हो जाएगा 100 वाला option ठीक हो जाएगा चलते हैं नेश कोश्टन पर अगला हमारा कोश्टन दे रहा है 371 से कोई नमबर क्या हो रहा है 150 हो रहा है तो 468 से हमारा नमबर कौन सा आएगा प्रशनवाचक चिन के स्थान पर तो यह नमबर क्या है धीरे धीरे घट रहा है मतलब एक तरीके से सीरीज घट रही है 371 में से ऐसा क्या घटा होगा जो हमें 150 मिला होगा देखते हैं 1 में से 1, 7 में से 5 गया, 2, 3 में से 1 गया, 221 नमबर घटाएंगे 371 में से 221 अगर घटाएंगे तो कितना मिलेगा 150 इसी तरीके से 468 में से 221 घटाएंगे देखेंगे क्या मिलेगा 8 में से 1 गया 7 6 में से 2 गया 4 4 में से 2 गया 2 247 मेरा नंबर अगला मिलेगा पहला वाला option ठीक हो जाएगा चलते हैं इस question पर अगला हमारा question दे रखा है 42 से कोई नंबर हमारा कितना हो रहा है 31 हो रहा है तो यह option दिये हैं 4 option में कौन सा हमारा pair दिया है कौन सा pair ठीक होगा तो 42 से 31 मतलब कोई नंबर घट रहा है कितने से घट रहा है देख लेते हैं 2 में से 1 गया 1 4 में से 3 गया 1 तो 41-31 में हमारा जो गतेगा तब हमारा 6 मिलेगा पहला ही option हमारा ठीक हो जाएगा इए option ठीक हो जाएगा पहला वाला चलते हैं इस question पर अग्ला हमारा question दे रखा है 7 से कोई number 17 हो रहा है और प्रेश्ट माचक चिन्र के स्थान पर क्या आएगा तो 7 से 17 आप्लाई करते हैं 7 से 17 और पहले में जोड के देखते हैं 7 में 17 कितना जोड़ेंगे 10 जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा 17 मिलेगा इसी तरीके से यहां पर भी 10 जोड़ें जो 50 मिले तो 10 जोड़ेंगे इससे पहले नमबर क्या रहे ना चाहिए 40, 40 में 10 जोड़ेंगे 50 बड मेरे पास आप्शन नहीं है ना पहले में 40 है ना दूसरे में ना तीसरे में चोथे में तो यह तो मेरा जो है आंसर जो है नहीं आएगा अब देखते हैं दूसरा आंसर क्या आएगा तो साथ में ऐसा क्या करें जो हमें 17 मिल जाए साथ में ऐसा क्या करें जो हमें 17 मिल जाए साथ में क्या करते हैं दो का गुड़ा कर लेते हैं और प्लस 3 एड़ कर लेते हैं साथ दूनी 14 और प्लस 3 17 इसी तरीके से साथ में हमने 2 से multiply किया और add कर लिया अब option में देखेंगे 50 कैसे मिलेगा ऐसा कौन सा multiply 2 से गुणा करेंगे तो 23 का अगर हम 2 से गुणा करतें कितना मिलेगा 23 दूनी 46 और 3 add करेंगे तो 49 आएगा बलकि 3 ना add करके इसमें 4 add करेंगे 46 में 4 add कर देंगे कितना आएगा 50 तो देखिए सीरीज क्या है इन्होंने जो नमबर दिया उसमें 2 का multiply किया 3 add किया हमने भी option वाला 23 उठाया उसमें 2 का multiply किया और क्या add किया 4 add किया क्योंकि इसमें 3 add हो रहा इसमें अगले नमबर से इसमें add करेंगे अगला नमबर के आएगा चार आएगा तो option मेरा पहला वाला ठीक हो जाएगा 23 पहला option ठीक हो जाएगा चलते हैं अगले question पर अगला question दे रखा है 1648 क्या हो रहा है 1349 और 266 हमारा क्या मिलेगा 1648 से 1349 हो रहा है इसमें एक process apply करेंगे 1648 जो लिखा है वो कैसे लिखा है देखते हैं 16 का ये क्या कर रहे होंगे 3 से गुणा कर रहे होंगे 16 का अगर 3 से गुणा करेंगे तो अगला नमबर 48 मिलेगा इसी तरीके से 1349 का क्या करेंगे 1349 में करेंगे 13 का 3 में गुणा करेंगे तो क्या मिलेगा तेरा 63 मिल जाएगा इसी तरीया गुणा करेंगे तो ऑर क्या करेंगे तो दियालिस दो ए आएगा 42 है मेरे पास, तो 1442 को क्या कर रहे हैं ये, 1442 को ये कर रहे हैं, 14 का 3 में गुणा कर रहे हैं, तो अगला नमबर 42 मिल लाए, तो option मेरा third वाला ठीक हो जाएगा, चलते हैं next question पर, अगला हमारा question दे रखा है, 17 से हमारा कौन सा इसा नमबर आएगा, और 145 हमारा 195 हो जाए, हम इसको क्या करेंगे, right hand side से देखेंगे, 145 में क्या जोड़ा है, 195 में मिल जाए, 50 जोड़ते हैं, तो हमारा क्या मिल जाता है, 195, यही काम इसमें देखते हैं, left hand side में वही काम करते हैं, 50 जोड़ते हैं, 17 में अगर 50 जोड़ेंगे, कितना मिलेगा, सर पसड़ मिलेगा जो कि मेरे पास आंसर नहीं है तो इसका मतलब इसमें कुछ ना कुछ अलग प्रोसेस लग रहा होगा तो 145 हमें मिल ला है यह या तो किसी का स्कॉायर होगा आसपास में या किसी का क्यूब होगा इस टाइप के कोश्चन्स करने के लिए आपको 20 तक स्कॉाय मिलेगा अगला हम क्या काम करेंगे 195 किसके आसपास होता है 16 का स्कॉायर या 13 का स्कॉायर या 17 का आप लोगों को स्कॉायर पता होने चाहिए तो किसका स्कॉायर होता है 14 का स्कॉायर 14 का स्कॉायर होता है 196 और एक घटा देंगे कितना आएगा 195 तो 12 का स्कॉायर करना है अग मेरा निकला होगा किसका इसकार होगा चार का इसकार होगा और इन्होंने प्लस एड कर दिया होगा मिल गया होगा सत्रा चार के बाद क्या नंबर आता है दो एड करने बाद शे आएगा छे का इसकार करेंगे एक इसमें गटाएंगे 30-1 आंसर आएगा 35 तो मेरा आंसर जो जा रहा है 2222 हो रहा है तो ऐसा क्या नम्मर एड़ कर रहे होंगे जो 2222 हो जाएगा देखते हैं 3222 0000 4000 मतलब यह 4000 इसमें एड़ कर रहे होंगे तब हमें मिला होगा कितना 3222 तो यही काम इसमें करना चाहिए क्योंकि हम लेफ्ट हैंड साइड में प्रोसेस अप्लाई करते हैं वही राइट हैंड साइड प्रोसेस अप्लाई करेंगे तो 4000 अगर हम इसमें एड़ करते हैं 3,2,3 में 4000 देखते हैं आंसर आता है यह नहीं तो 3, 2, 3, 7, 73, 23 आना चाहिए ऐसा मेरा कोई option में नहीं है तो इसका मतलब इसमें कुछ अलग हो रहा है अलग क्या हो रहा है 33, 23 में हम क्या aid करेंगे 44, 4, 4, 8 करके देखते हैं उसे थोड़ा हटके aid करना पड़ेगा नमबर कितना aid करना पड़ेगा 44, 4, 4, 4, 4, 8 क्या तो मेरा option 3 वाला ठीक मिल गया सबस्थाइब अप्शन 3 ठीक हो जाएगा चलते है नेश कोशन पर अगला हमारा कोशन दिया है कोई नमबर एक से आठ हो रहा है तो 27 हमारा नमबर क्या होगा एक हमारा कम मिलेगा वन का क्यूप करेंगे तब वन मिलेगा दो का क्यूप करेंगे तो क्या मिलेगा आठ मिलेगा तीन का क्यूप करेंगे तो कितना मिलेगा 27 मिलेगा मतलब नंबर एक एक बढ़के चल लाए एक के बाद दो आया, दो के बाद तीन आया तीन के बाद क्या, चार का क्यूब करेंगे तो चार का क्यूब कितना होता, चाउसट होता है तो option हमारा चौथा वाला ठीक हो जाएगा, चलते है नेश कोशन पर अगला हमारा कोशन दे रखा है 24, 126 हो जाता है तो 48 वाला नंबर क्या होगा कोई नंबर 24, 123 हो रहा है 48 है क्या होगा, नंबर तेजी से बढ़ रहा है मतलब कुछ ना कुछ square हो रहा होगा, तो 24 मिलेगा किसका square होगा, 5 का square कितना होता है, 25 होता है एक घटा दो कितना मिलेगा 24 मिलेगा इसी तरीके से 126 किसका square होगा या cube होगा 5 का cube कितना होता है 125 होता है और एक 8 कर दो तो 126 मिलेगा जो left hand side में हम process apply कर रहे हैं वही right hand side में process apply करेंगे तो यह 48 किसके square क्या स्पास होता 7 का square करेंगे 49 आएगा 49 में 1 8 कर देंगे क्या मिलेगा 48 इसी तरीके से जिस नंबर का square किया उसी नंबर का क्या करेंगे cube करेंगे 7 का cube और जोड़ेंगे कितना एक जोड़ेंगे 343 होता है 7 का cube एक 8 कर देंगे तो कितना हैगा 344 तो option में रहा जाएगा 4 वाला ठीक हो जाएगा 344 चलते है next question पर next question दे रहा है 2 से 7 कोई नंबर हो रहा है तो 6 के बाद हमारा प्रशनवाद चेक चिननके इस्तान पर क्या आएगा 2 से 7 हम देखते हैं अगर हम 5 इसमें जोड़ देते हैं तो दो में 5 जोड़ेंगे कितना आएगा साथ आएगा पांच जोड़ने पर इसी दरीके छे में अगर साथ जोड़ेंगे कितना आएगा 13 आएगा बट मेरे option में साथ लाने ‫लिए क्या करना पड़ेगा तो सात आ जाएगा 2 का Steel चाई है किन चतरीक हैगा चेकार करते हैं तो 8 के बाद हमारा number कौन सा आएगा प्रश्ण बाचक्षिन पर क्या आएगा 6 से 5 मतलब हम क्या करते हैं एक घटा लेते हैं 6 में से एक जाएगा 5 मिलेगा इसी तरहीं कि जो left hand process apply कर रहे वही right hand side करेंगे 8 में से घटाएगे 7 मिलना चाहिए बट मेरा option में 7 नहीं है तो इसमें कुछ ना कुछ अलग concept लग रहा है 6 हमारा कैसे मिला होगा 2 का 3 में अगर गुणा करेंगे तो कितना मिलेगा 2 3 6 और जिस number का multiply कर रहे हैं उन्हीं दोनों को add करो कितना आ जाएगा 2 3 5 देखिए 6 में हमने क्या करा 2 का 3 में multiply किया और उन्हीं 2 और 3 को add करा 5 मिला इसी और दो 6 6 option में मारा 3 वाला option ठीक है तो मेरा option हो जाएगा तीसरा वाला ठीक हो जाएगा 6 अगला question दे रखाए प्रेश्ण वाचक चिन के स्थान पर क्या आएगा और नंबर मेरा 63 बन रहा है यह 8 से 26 बना इस question को हम left hand side से solve करेंगे 8 से कोई नंबर 26 बन रहा है आठ नियाँ 24 दो एट करेंगे 26 तो इदर देखते हैं 63 कैसे बिलेगा नौनेमाइक क्यासी आठ नियाँ 24 गलत हो रहा है यह process इसका मतलब एक काम और कर लेते हैं जीरो में 8 एट करेंगे 8 मतलब इन दोनों नंबर को ही 8 कर लेते हैं इसी तरीके 2 और 6 को भी एट करेंगे तो क्या 8 मतलब जो दो नंबर दी हैं उन दोनों को एड़ करके देख लेते हैं सेम से मिला है इसी तरीक चे और 3 करेंगे 6 और 3 कितना मिलेगा 9 मिलेगा तो यहां पर कितना रहेगा 2 नंबर का सम 9 के बरावरा आना चाहिए देखते हैं 2 और 1 एट करेंगे 3 आएगा पांच और एक करेंगे छे आएगा दो नंबर्स होना चाहिए यहां पर एक नंबर है तो पहले ही से गलत है और यहां पर दो नंबर को एड कर रहें एक और आठ और नौ मिला, ये नौ था, और ये भी जोडने पर नौ मिला, तो option हमारा तीसरा वला ठीक हो जाएगा, चलते हैं, अंगले question पर, अगला question दे रखा है, 64 के बाद हमारा ऐसा क्या number आएगा, 72 से कोई number हमारा क्या हो जा रहा है, 75 हो जा रहा है तो 72 से 53 हमारा अगर घटाएं जैसे घटा के देख लेते हैं 72 से 53 हो रहा है कोई नमब 12 में से 3 गया 9 6 में से 5 गया 19, 19 गटाएंगे 64 में से 19 गटा के देखते हैं प्रोसेस यह हो रहा है या नि 14 में से 5, 5 में से 4, 45 मतलब 45 कोई आप्शन में नहीं है तो यह घटने वाला प्रोसेस तो नहीं चल लाए 72 से 53 हो रहा है 72 अब नमबर्स नमबर्स एट करके देखते हैं 7, 2, 9 और 5 और 3, 8 मतलब नमबर्स को अगर हम जोड रहे हैं तो उनका सम 9 आ रहा है इसका अगले वाले का सम 18 मतलब 1 कम आ रहा है 11, 1 कम आ रहा है यहीं का हम इधर करके देखते है 6 में अगर हम 4, 8 करेंगे कितना आएगा, 10 आएगा आना कितना चाहिए, 1 कम करके यहाँ पर 9 आना चाहिए अब ऐसे नंबर्स का सम करो यहाँ पर क्या आ जाएगा 9 आ जाएगा 5 और 4 जोड़ दो क्या आ जाएगा 9 आ जाएगा तो आंसर मेरा सेकेंड वालट ठीक हो जाएगा 5 में 4 एट करेंगे 9 आ जाएगा जो राइट हैंड साइड में जो प्रोसेस हो रहा सत्रा से कोई नंबर साथ हो रहा है तो 20 से हमारा नंबर क्या होगा नंबर हमारा तेजी से बढ़ रहा है मतलब कुछ ना कुछ मल्टिप्लाई हो रहा होगा या स्कॉयर या क्यूब हो रहा होगा तो सत्रा का अगर हम 3 से multiply करते हैं तो 17-31 और 60 लाना है तो क्या जोड़ देंगे 9 जोड़ देंगे 51-59-60 इसी तरीके जो में left hand side process apply किया वही right hand side करेंगे 20 का अगर हम 3 से गुणा करें 20-33-60 और क्या इन्होंने 9 जोड़ा तो इधर भी 9 जोड़ देंगे 60 में 9 जोड़ेंगे 69 देखे 69 कहीं पर मिल ला है 69 मेरा option second वाला option हमारा ठीक हो जाएगा 69 तो यह हमारे 15 questions थे आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा आप लोगों के कितने questions ठीक हुए आपको हमारा वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप हमारे चैनल को like करें सब्सक्राइब करे और वेल आइकन दवाना विलकुल न भूलें जिससे आपको नेक्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल पाए थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो